हे गाइस, कैसे हो सब लोग। Welcome back to Apna College. और आज हम देखने वाले हैं एक बहुत ही बढ़िया topic in our number theory advanced, जो कि है Euler Totient Function, right. So बढ़ते हैं इसके ऊपर। सो, इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं फाई ऑफ एन से, राइट। और ये क्या डिनोट करता है कि all those m's which are between 1 to n minus 1, right, included, 1 to n minus 1 included, such that GCD of m comma n बराबर 1 हो जाए, राइट। और GCD of 1 comma n का मतलब क्या होता है कि वो को प्राइम हो जाए, राइट। और सिंपल भाषा में इसे क्या बोल सकते हैं, number of numbers from 1 to n minus 1 which are coprime with n. बहुत बढ़िया। सो इसका जो फॉर्मूला निकल के आता है ना, वो क्या आता है वो देख लीजिए, और इसका जो डेरिवेशन है वो हम देखेंगे थोड़ी देर में। सो पहले फॉर्मूला समझो क्या है। सो फाई ऑफ एन होता है n into 1 minus 1 by P one into 1 minus 1 by P two into 1 minus 1 by P three up to so on 1 minus 1 by P K. और P one, P two, P three क्या है, ये सारे हैं prime factors of n, right. और हमें पता है कि ये अगर फॉर्मूला आया है तो इसकी डेरिवेशन भी होगी। सो चलते हैं इसकी डेरिवेशन पे, राइट। सो सबसे पहले हमें जीसीडी की ये वाली प्रॉपर्टी याद करनी पड़ेगी जो कि होती है Euler Totient Function में, कि अगर ए और बी को प्राइम है, राइट, या फिर उनका जीसीडी 1 है, तो हमारी क्या प्रॉपर्टी हो जाती है, phi of A into B equals to phi A into phi B. हम इसको डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं, ठीक है। So we can write n equals to P one की power a into P two की power b into P three की power c up to so on P K की पावर के, राइट। सो हमने सपोज कर लिया कि इसके के प्राइम फैक्टर्स हैं और उनके जो वो पावर्स हैं वो ए बी सी डी ऐसे कुछ हैं, ठीक है। So phi of n equals to phi of ये वाली एन की वैल्यू यहाँ सब्सटीट्यूट कर दी हमने, ठीक है। सिंस जो हमारे डिस्टिंक्ट प्राइम फैक्टर्स हैं, right, P one P two, इनको हम कितनी भी पावर रेस कर लें किसी भी पावर पे, बट ये एक दूसरे से को प्राइम ही रहेंगे क्योंकि इनका कोई कॉमन फैक्टर बनेगा ही नहीं, राइट। सो जीसीडी इनका हमेशा वन ही आएगा। तो हम क्या लिख सकते हैं, जो इनका फाई होगा इसमें ये डिस्ट्रीब्यूट होके ऐसे आ जाएगा, phi of n equals to phi of P one की power a into phi of P two की power b into phi of P three की power c up to so on phi of P K की पावर के, राइट। सो अब एक को एनालाइज करते हैं कि भाई let's analyse phi of P की पावर ए, ठीक है। तो ये क्या कहना चाहता है कि number of numbers, numbers from 1 to P की power a which are not coprime with P की पावर ए, ठीक है। अगर हमने ये निकाल लिए नंबर्स और हमने टोटल नंबर ऑफ नंबर्स में से माइनस कर दिए तो हमारे पास को प्राइम जो है वो आ जाएंगे। समझ रहे हो क्या कह रहे हैं हम, कि अगर मैंने 1 से लेके पी की पावर ए में जितने भी ऐसे नंबर्स हैं जो कि not को प्राइम विद पी की पावर ए है वो निकाल लिए और वो उन वो हमने पी की पावर ए यानी जितने नंबर्स हैं उसमें से माइनस कर दिए, तब तो हमारी बात बन गई। और ये सारे कौन से नंबर्स होंगे, P two P three P, क्योंकि पी हमारा प्राइम है तो इसलिए कोई भी जो और नंबर होगा वो इसके साथ को प्राइम नहीं होगा। So P two P three P up to so on P की पावर ए, ऐसे नंबर्स आएंगे, राइट। सो हम देखें तो ये एक एपी है विद कॉमन डिफरेंस पी और फर्स्ट टर्म उसकी क्या है P. So using the formula of nth term of AP, तो हम ये निकाल सकते हैं कि कितनी नंबर ऑफ टर्म्स हैं, right. So nth term of AP का क्या फॉर्मूला होता है कि, uh, nth term equals to a plus n minus one into d. So P की power a equals to P plus x minus one, x मान लिए कि नंबर ऑफ टर्म्स हैं, x minus one into d जो कि है पी। सो एक्स हमारा कैलकुलेट करके आ जाएगा पी की power a minus one, right. So therefore the number of numbers that are coprime with P की पावर ए वो हम उसमें से माइनस कर देंगे। सो पी की पावर ए माइनस पी की power a minus one, so P की पावर ए हमने कॉमन ले लिया तो one minus one by P. अब हमें दिख रहा है कि यार हाँ फॉर्मूला कुछ बिल्ड होता हुआ दिख रहा है, वो one minus one by P वाला फैक्टर का कैसे आया था वो देखते हैं अब।
ठीक है। So substituting this in above equation of phi of n we get, क्या मिल जाएगा हमें कि जो हम p की पावर a था यानी p1 की पावर a था उसको हम ये लिख सकते हैं, phi of p1 की पावर a था उसको हम लिख सकते हैं p1 की power a into one minus one by P one. ऐसे ही हम phi of p2 की पावर b को लिख सकते हैं p2 की power b into one minus one by P two. ऐसे ही हम phi of p3 की पावर c को लिख सकते हैं कि p3 की power c into one minus one by P three up to so on, हम वो phi of p के लिए भी लिख लेंगे, राइट। तो इसमें जितना भी p1 की पावर a है, p2 की पावर b है, p3 की पावर c है, इनको हमने एक साइड कलेक्ट करके रख लिया और जो इनकी one minus one by P वाले फैक्टर्स थे वो हमने राइट में डाल दिए, ठीक है। फिर उसके बाद जो हमारी ये वाली वैल्यू है p1 की power a into p2 की power b into p3 की power c up to so on pk की पावर k, उसको तो हम n लिख सकते हैं क्योंकि वही तो हमारा n था, राइट। इनटू में हमारा क्या आ जाएगा one minus one by P one into one minus one by P two into one minus one by P three up to so on one minus one by P K, right. So हमारा ये डेरिवेशन भी हो गई, राइट। सो इसकी इंप्लीमेंटेशन कैसे होगी वो देख लेते हैं भाई, बहुत ही ज़्यादा ये सिमिलर है किसके, सीव ऑफ इराटोस्थीन्स के, ठीक है। तो वो देखते हैं क्या है हमारे कुछ steps. Declare an array A of size n plus one. N plus one का क्यों, क्योंकि जीरो से एन तक एलिमेंट्स होते हैं तो हमें एन का भी आंसर चाहिए। Initialize the array with A I equals to one, हर किसी आई पे मतलब ए आई पे आई डाल दो। Then iterate from two to n and check if A I equals to I है, यानी अगर वो ए आई इक्वल्स टू आई है इसका मतलब अभी तक वो अनटच्ड है, right. So change it to A I minus one और उसके सारे मल्टीपल्स पे जाके मल्टीप्लाई कर दो one minus one by A I से। सो बात समझ रहे हो कि जो भी प्राइम फैक्टर था, राइट, उसके मल्टीपल्स पे जाके हमने चेंजेस कर दिए, तो वही वाली तो सी वाली अप्रोच है और उससे हमारे सारे ई टी एफ यानी Euler totient function of those I's calculate होते जाएंगे और लास्ट में हमारे पास कौन सा एरे आ जाएगा टोशेंट वैल्यूज का टिल एन, ठीक है। So let's code it guys. So इसके प्रोग्राम में हम सबसे पहले एक ग्लोबल एरे बना लेंगे अपने टोशेंट नाम का। So int totient of capital N, हमने कैपिटल एन डिक्लेयर कर रखा है ten to the power five plus two का, ठीक है, बहुत बड़ा। तो हमारे पास टोशेंट वैल्यूज कैलकुलेट होके आ जाएंगी दस की पावर पाँच तक की, ठीक है। सो सबसे पहले हमारा स्टेप क्या था, वो था कि टोशेंट ऑफ आई को आई के बराबर कर देंगे। तो for int I equals to zero, I less than capital N, I plus plus, totient of I equals to I, ठीक है। तो पहला स्टेप तो हमारा हो गया, ठीक है। अब हमें क्या करना था, सीव टाइप अप्रोच लगानी थी, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, वही अपना दो नेस्टेड लूप वाली चीज़ लगा देंगे। So for int I equals to two, two से शुरू करेंगे, I less than capital N, I plus plus, ठीक है। और फिर हम क्या चेक करेंगे कि अगर हमारा टोशेंट ऑफ आई आई के बराबर है, यानी वो प्राइम है, उसको किसी ने टच नहीं किया, so if totient of I equals to I, यानी ये प्राइम है, तो क्या करो भैया, इसके सारे मल्टीपल्स पे जाओ और उसको one minus one by I से मल्टीप्लाई कर दो। One minus one by I से मल्टीप्लाई करने का क्या मतलब है, I minus one upon I से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो करते हैं हम। तो for int J equals to two into I, इसके मल्टीपल टू इंटू आई से शुरू होंगे, J less than capital N, J plus plus, ठीक है। So we have to multiply totient of j, सबसे पहले इसको आई माइनस वन से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, क्या, और फिर आई से डिवाइड कर देंगे। तो totient of j divide equals to I, ठीक है। और लास्ट में, क्योंकि जब हमें पता है कि जब हमारा आई प्राइम होगा तो उसके लिए वन से लेके पी माइनस वन तक, यानी अगर पी एक प्राइम नंबर है तो उसके लिए कितने नंबर को प्राइम होंगे उससे छोटे, वन से लेके पी माइनस वन तक सारे, तो वो पी माइनस वन ही हो जाएंगे, इसलिए हमने उसको माइनस वन कर दिया। या फिर हम ये भी डाल सकते हैं कि टोशेंट ऑफ आई हमारा हो जाएगा आई माइनस वन के बराबर, राइट। सो ये हमारा टोशेंट फंक्शन तो पूरा तैयार हो चुका है। अब देखते हैं हमारी क्या वैल्यूज आई हैं टोशेंट में, राइट। सो इसको आउटपुट करा लेते हैं। For int I equals to two I less than eleven, दस वैल्यूज आउटपुट करा लेते हैं और चेक करते हैं सही है या नहीं। Cout totient of I and a space. So let's save our program, run it. So ये कुछ वैल्यूज़ गलत आई हैं, देखते हैं क्या डीबग करना है हमें अपने प्रोग्राम में। हमने आई के बराबर कर दिया, फिर टू से एन में गए, इसमें हमें जे प्लस प्लस नहीं करना, मल्टीप्लाई उसके मल्टीपल्स पे जाना है, तो j plus equals to I करना पड़ेगा, राइट। तो let's save it, rerun it. So अब जो हमारा आउटपुट आ रहा है बिल्कुल सही है, क्योंकि टू का जो टोशेंट होगा वन हो जाएगा क्योंकि वो प्राइम है, राइट। ऐसे अगर आप थ्री फोर फाइव फाइव के लिए चेक करोगे तो उसका टोशेंट फोर हो जाएगा, वो भी प्राइम है, राइट। और ऐसे अगर हम टेन के लिए देखेंगे तो उसका टोशेंट चार हो जाएगा, ठीक है। सो आई होप आपको Euler Totient Function अच्छे से समझ आ चुका है। अब किसी भी सवाल में अगर हमें दिया जाएगा वन से लेकर एन माइनस वन तक जितने भी मेरे को प्राइम है उनका यूज़ करना है, तो उसके लिए मैं टोशेंट फंक्शन यूज़ करूंगा और अपनी लाइफ काफ़ी आसान बना लूंगा। सो ऐसी कोडिंग करते रहिए, अपनी कोडिंग स्किल्स को इंप्रूव करिए, नए नए एल्गोरिथम सीखिए। हम मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।